Hello friends, welcome to Learn UPSC. आज हम डिस्कस करेंगे इंजीनियरिंग सर्विसेज 2020 के जो फाइनल मार्क्स हैं, टॉपर्स के कितने मार्क्स मिले, जो रिकमेंडेड कैंडिडेट्स हैं उसके मार्क्स देकर आप एक एसेस कर सकते हैं कि बेसिकली आपको कितने नंबर लाने हैं। यदि आपने 2020 का एग्जाम क्वालिफाई किया है, फाइनल सिलेक्शन लिया है, then congratulation to you. जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ उनको दिल छोटा करने की जरूरत नहीं है, अपने आप को रीऑर्गेनाइज करें and let's start once again. तो आज हम टॉपर्स की जो ये मार्कशीट है देखेंगे, स्पेशली सिविल इंजीनियरिंग से स्टार्ट करते हैं, उसके बाद सारी ब्रांच देखेंगे, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स। तो गौरव कुमार वर्मा की बात करें, इन्होंने टॉप रैंक एक्वायर किया है, इनको मिले हैं 786 नंबर। देखिए ये 786 नंबर जो हैं रिटन टेस्ट के हैं, ये प्रीलिम्स और मेंस दोनों के मार्क्स जैसा कि आप जानते हैं इंजीनियरिंग से ऐड होते हैं, और ये है पर्सनालिटी टेस्ट के मार्क्स, तो कुल हो गए 906 नंबर। ऑलराइट, अब इसमें देखते हैं प्रशांत सिंह जी के नाम। प्रशांत सिंह की बात करें तो इन्होंने 784 नंबर लाए, देखा तो रिटन टेस्ट में, मतलब दोनों प्रीलिम्स और मेंस दोनों को मिलाकर, और पर्सनालिटी टेस्ट में इनका नंबर है 102 नंबर, टोटल नंबर है 886 नंबर। तो आप देख सकते हैं टॉपर्स के मार्क्स किस रेंज में है, 906, 886, 874। पर्सनालिटी टेस्ट में जो नंबर है वो लगभग 120 से लेकर, हालांकि 128 नंबर भी आप देख सकते हैं, अनीसा बग्गा को 128 नंबर मिले हैं, दस पर impressive marks, one of the highest marks you can say. But फिर भी इन जनरल नंबर जो है 100 के आसपास मिल जाते हैं। तो ये आपको पर्सनालिटी टेस्ट में मार्क्स हैं और आपको प्रीलिम्स और मेंस दोनों ही में स्कोर करना पड़ेगा, क्योंकि दोनों के मार्क्स ही यहाँ पर ऐड किए जाते हैं। चलिए चलते हैं, यहाँ पे टॉपर्स रहे ये, और इनके बाद हम चलते हैं अगले सब्जेक्ट में, और अब बात करते हैं हम अगले सब्जेक्ट की बात करते हैं। Let's talk about the next branch, mechanical engineering. Mechanical branch की जो रिकमेंडेड कैंडिडेट्स रहे इनके टॉपर्स के मार्क्स देखते हैं। तो ये हैं सलुंखे चतुर्दत्त मोहन राव, इनकी बात करते हैं तो इनको मिले 747 नंबर, ये रहे इनके रिटन टेस्ट में, और पर्सनालिटी टेस्ट में इनके नंबर रहे 110 नंबर, टोटल मार्क्स हैं 857। ये इनके नंबर हैं, आप देख सकते हैं काफ़ी इंप्रेसिव नंबर है। इंटरव्यू में इतने अच्छे नहीं मिले, लेकिन स्टिल मैं कहूँगा रिटर्न में बहुत अच्छे नंबर मिले हैं, बिकॉज 747 काफ़ी इंप्रेसिव नंबर होता है। वहीं पे यदि आप ये यदि हम बात करें सरादा राव की बात करें तो इनकी बात करें, इनको 130 नंबर मिले हैं, जो कि काफ़ी इंटरव्यू में काफ़ी अच्छे नंबर हैं। सूरज कुमार जी की बात करें, इनको 134 नंबर मिले हैं इंटरव्यू में, this is one of the highest number I say. और 136 नंबर भी आप मिले हैं अर्पित जैन को, लेकिन कहूँगा मैं कि ये भी काफ़ी अच्छा डिसेंट नंबर है। लेकिन यदि आपको क्वालिफाई करना है तो थोड़ी सी पर्सनालिटी स्किल में भी काम करना है, you have to work in the personality skill. हालांकि इंजीनियरिंग सर्विस जो क्वेश्चन पूछे आते हैं वो बेसिकली आमतौर पर टेक्निकल क्वेश्चन ही पूछे आते हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो बाकी आपकी पर्सनालिटी बेस्ड क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं। ठीक है, ये रहे हमारे तीन टॉपर्स के मार्क्स, दस प्रीटी इंप्रेसिव मार्क्स। 857 नंबर में फर्स्ट रैंक लगी है, 829 रैंक में, 829 नंबर में थर्ड रैंक लगी है, that's pretty impressive marks.
इसके बाद यदि हम अगली बात करें, let's talk about the next one. आइए बात करते हैं इलेक्ट्रिकल ब्रांच की बात करते हैं। यदि हम इलेक्ट्रिकल ब्रांच की बात करें तो यहाँ के जो टॉपर्स के मार्क्स हैं, शशांक गौर की बात करें, इनको मिले हैं 715 नंबर। इंटरव्यू में पर्सनालिटी टेस्ट में इनको मात्र छियानवे नंबर मिले हैं। आप देख सकते हैं कितने कम नंबर मिले हैं। टोटल मार्क्स है 811, 811 नंबर टोटल में काफ़ी अच्छा नंबर है, लेकिन पर्सनालिटी टेस्ट में काफ़ी कम नंबर है, 96 मार्क्स एक टॉपर की हैसियत से देखें, जो कि यहाँ पे अनुपम, यदि हम समंत राय की बात करें, इनको कितने ज़्यादा नंबर मिले हैं। He got 156 marks. Can you believe this one? This is one of the highest marks for this branch. इस ब्रांच की बात करें एक सौ छप्पन नंबर, आपको यकीन नहीं होगा, बट ये वाकई बहुत अच्छे नंबर हैं। इस रेंज में मुझे डाउट लगता है किसी के भी नंबर आए होंगे। एक सौ छप्पन नंबर इंटरव्यू के लिए बहुत ही अच्छे नंबर हैं, मतलब आपके कम नंबर हैं। देखो यदि आप इनकी बात करें, लुक एट this one, यदि अनुपम जी की बात करें तो छः सौ इक्यावन नंबर इनके मिले हैं केवल। छः सौ इक्यानवे इक्यावन नंबर मिलने के बावजूद भी इनकी रैंक टॉप फोर में है। अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में अनुपम जी को बहुत अच्छे नंबर मिले हैं। लेकिन हाँ, यदि आप प्रीलिम्स और मेंस दोनों कंबाइन करके सात सौ के आसपास लाते हो तो पॉसिबिलिटी है कि आपकी अच्छी रैंक लगती है। और इंटरव्यू में आपको कोशिश करना है कि सौ से ऊपर नंबर आने चाहिए, सौ से कम नहीं आना चाहिए। इसलिए यदि आप दिनेश कुमार जी की बात करें, यहाँ पे आपको हैरान करने वाली बात है, चौंसठ नंबर इनको पर्सनालिटी टेस्ट में मिले हैं। इसलिए आपको याद रखना है कि पर्सनालिटी टेस्ट में अपनी पर्सनालिटी को निखार के जाना है, आपको दो चार प्रैक्टिस करके जाना है। ऐसा नहीं कि आपको सीधे चले जाना है, you have to practice that thing. जो एस्पेक्ट्स होते हैं जहाँ पे आपका वीक पॉइंट होता है वहाँ पे आपको काम भी करना है, और खास तौर जो डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म भरते हैं डीएफ, उसमें भी आपको काम करके जाना है। Now let's see the next one. अगला देखते हैं हम इलेक्ट्रिकल के बाद में इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स में यहाँ पे आप देख सकते हैं हाईएस्ट मार्क्स स्कोर किया है तपन प्रकाश झा जी ने। इनके नंबर आए हैं 647। ये आपके प्रीलिम्स और मेंस दोनों को जोड़कर है, मतलब रिटन टेस्ट में है। पर्सनालिटी टेस्ट की बात करें एक सौ पच्चीस नंबर है, टोटल नंबर मिले हैं सात सौ बहत्तर नंबर। ये टोटल मार्क्स हैं इनके सात सौ बहत्तर नंबर। अब देखिए यहाँ पर देखा है तो यहाँ भी इंटरव्यू में देखा है तो 134 की बात करें, पार्थ बत्रा की बात करें, इनको काफ़ी अच्छे नंबर मिले हैं और वेरी इंप्रेसिव मार्क्स 609 नंबर, 134 नंबर, 743 नंबर इनके टोटल नंबर हैं। तो अपने आप में काफ़ी अच्छी बात है। राहुल जी की बात करें, राहुल जी को 621 नंबर मिले हैं रिटर्न में। पर्सनालिटी टेस्ट में देखा तो 112 नंबर मिले हैं और टोटल में सात सौ तीस नंबर मिले हैं। That's pretty impressive marks I can say. तो आपको इस हिसाब से तैयारी करनी है कि आपको मेंस में या प्रीलिम्स में दोनों में इस हिसाब से कंबाइंड स्कोर करना है कि आपके नंबर, यदि हम इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करें, इलेक्ट्रॉनिक्स में एज कंपेयर टू कम गया है, वहीं पे यदि आप इलेक्ट्रिकल की बात करें तो यहाँ पे आमतौर पे लोगों के जो नंबर हैं वो थोड़ी सी ज़्यादा है एज कंपेयर टू that. यहाँ पे लोगों ने काफ़ी अच्छे नंबर स्कोर किए हैं, there is up to seven fifteen something. तो यहाँ पे टोटल नंबर आठ सौ ग्यारह के आसपास है, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक्स में थोड़ी सी कम नंबर, उसके हिसाब से सात सौ बहत्तर नंबर फर्स्ट रैंक लगी है। बट स्टिल मैं कहूँगा कि हालांकि ये साल टू साल वेरी करता है, ऐसा नहीं कि हर साल जो है वो टॉपर्स के सेम सेम नंबर होते हैं, that's varying between that. तो आठ सौ के आसपास आमतौर पर टॉपर्स के नंबर रहते हैं। लेकिन यदि आप ओवरऑल साढ़े सात सौ नंबर लेके आते हैं तो भी आपको बड़ी इंप्रेसिव रैंक मिलती है, चाहे वो किसी ब्रांच में हो। एनीवे, तो ये रहा डिस्कशन आज का, ये रहा टॉपर्स के मार्क्स। डिस्कशन को वाइंड अप करते हैं।
आप लोगों से मुलाकात करते हैं अगले वीडियो में। ये चैनल कंप्लीटली हमारा जो UPSC का एग्जाम है इसके लिए डेडिकेट किया है। UPSC के जितने भी एग्जाम है उसको हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं। आने वाले कल में यहाँ पे काफ़ी सारा कंटेंट हम डालने की तैयारी कर रहे हैं and we will put so much content over there, चाहे वो जीएस का हो चाहे कोई और भी कंटेंट हो, डेफिनेटली आपको इससे काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। That's all for now, discussion के वाइंड अप करते हैं। आप सभी लोग यहाँ पे आए इसलिए थैंक सो मच। मुलाकात करते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा, आप दोस्तों को शेयर भी कर सकते हैं और नीचे कमेंट देना मत भूलेगा। Do not forget to comment below. That's all for now, मिलते हैं फिर, bye, take care, thanks so much.